एक्सपेक्ट नहीं किया। मुझे ये था कि इसने अच्छा किया सीजन में, कि इसका नाम तो आएगा। चलो बेस प्राइस टेन लाख है, बिल्कुल मैं तो कह रहा था टीम के लिए खेले, प्राइस का मुझे नहीं था, अनएक्सपेक्टेड है कि टू सी आर।
ये कह लो कि लड़कों जैसी खेलती थी और मैंने उस टाइम तक किसी लड़की को नहीं कोचिंग दी थी, तो ये सबसे पहली लड़की ही मेरे पास आई। तो टीम को लोअर ऑर्डर जैसे पावर हिटर की ज़रूरत है इस टाइम इंडियन टीम को, तो ये बड़ा अच्छा यूटिलिटी क्रिकेटर बन सकती है इंडिया के लिए।
Women premier league में चंडीगढ़ की kashvee gautam सुर्खियों में आ गई है। जी हां, सुर्खियां भी क्यों ना हो, आखिर पहले ये क्रिकेटर भी सुर्खियों में आई थी जब 10 विकेट लिए थे बीसीसीआई के टूर्नामेंट में, और अब आई हैं वीमेन प्रीमियर लीग में 2 करोड़ की प्राइस के साथ। जी हां, 2 करोड़ भारतीय महिला क्रिकेटर और वीमेन प्रीमियर लीग की सबसे बड़ी जो बोली लगी है वो लगी है kashvee gautam पर। चंडीगढ़ से खेलती हैं, हम उनके घर पे मौजूद हैं और उनके परिवार से बात करेंगे। हमारे साथ उनके माता-पिता, उनके कोच मौजूद हैं। और पहले बहुत बहुत मुबारकबाद सुदेश जी आपको।
Thank you so much, thank you sir, thank you.
और सीमा जी आपको भी बिल्कुल, कोच साहब आपको तो खैर सबसे पहले
thank you so much sir.
thank you ji, thank you so much, thank you.
तो सुदेश जी आपसे जानना चाहूंगा, हम खड़े हो जाते हैं और क्योंकि बधाइयों का इनको फोन कॉल्स लगातार आ रहे हैं। सुदेश जी, जब वो दिन याद आता है जब काशवी, आप चंडीगढ़ रहते थे और काशवी की दादी ने कहा था कि इसको क्रिकेट खिलाना है?
बिल्कुल बिल्कुल सर, आ, मेरी मदर ने ही उसको कहा है कि इसको क्रिकेट खिलाना है, इसको क्रिकेट का शौक है। तो इसको क्रिकेट के लिए मैंने आ, स्टार्टिंग में मैंने आ, सिर्फ मैं एक मंथ मैंने प्रैक्टिस कराई हुई, उसके बाद मुझे संजय धूल जी मिले वहाँ पे थर्टी सेवन में, उन्होंने रेफरेंस दिया नगेश सर का। फिर मैं एकेडमी थर्टी टू की एकेडमी इनके पास लेके गया, तब से बस ये एकेडमी और इन्होंने ही फिर इसको मेहनत कराई है और इन्होंने बनाया उसको।
तेरह साल की थी काशवी।
तेरह साल की काशवी थी, बिल्कुल।
उस पे जाऊंगा, लेकिन जो अभी जब लीग में नाम आया, बेस प्राइस दस लाख था, एक होता है ना टीम खेलना अलग चीज है, लेकिन इतना जाएगा वो कभी सोचा नहीं?
हाँ। मैंने कभी नहीं सोचा था, इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था। मुझे ये था कि इसने अच्छा किया सीजन में, कि इसका नाम तो आएगा। चलो बेस प्राइस टेन लाख है, बिल्कुल मैं तो कह रहा था टीम के लिए खेले, प्राइस का मुझे नहीं था, अनएक्सपेक्टेड है कि टू सी आर।
तो आपने लाइव देखा?
बिल्कुल लाइव देखा, बहुत खुशी थी लाइव पे। हाँ बिल्कुल सर।
और फोन कॉल सबसे बज रहे हैं?
फोन कॉल तब से आ रहे हैं, रिलेटिव के भी आ रहे हैं, प्रेस रिपोर्टर्स हैं।
और सबसे बढ़िया उसका आया जिसके <laughs> लेके पूरी दुनिया की सुर्खियां बनी।
बिल्कुल बिल्कुल सर, उसका भी आ गया।
क्या कहना काशवी का?
काशवी का कहना है कि बहुत खुशी है, मुझे तो पता ही नहीं लगा कैसे ही। आ, बाकी वो इस टाइम अंडर ट्वेंटी थ्री मुंबई में है, तो वहाँ पे जो गर्ल्स हैं वहीं पे पार्टी सेलिब्रेट कर रही है। हाँ
बिल्कुल। उनकी माता जी भी यहाँ मौजूद हैं। सीमा जी, आ, जिस तरह से बताया कि खुशी का माहौल है परिवार में, है ना, और बेटी ने आपकी पूरी दुनिया में नाम रोशन किया है और अब तो और ज्यादा कर दिया।
Thank you sir, thank you so much. मतलब बहुत मेहनती है हमारी बच्ची, तो हम भगवान से यही दुआ करते हैं आगे भी वो ऐसे ही खेलती रहे, नाम रोशन करती रहे।
क्या कहा जब काशवी साहब की बात हुई अभी?
बस यही कहा कि बेटे आगे भी ऐसे ही मेहनत करते रहना, मेहनत से पीछे नहीं हटना, बाकी सब उस पे छोड़ दो। <laughs>
लेकिन एक चीज जरूर है कि जब आपने तेरह साल की उम्र से खेलना शुरू किया, जाती थी, तो एक था कि मन में कि हाँ अच्छी क्रिकेटर बने, और होता है ना सभी पेरेंट्स के मन में।
ये तो होता ही है, पर थोड़ा सा ये था कि कोचिंग अच्छी नहीं मिल रही थी, तो सर के पास जाने के बाद तो हम बेफिक्र हो गए कि नहीं अब हमारी बच्ची कुछ कर सकती है। तो सर के ऊपर तो है ही है फेथ, उसके ऊपर भी है हमें फेथ। हाँ।
तो जब वापस आएगी काशवी तो पार्टी तैयारी है?
वो तो है ही है, <laughs> वहाँ मिलके सारे करेंगे।
अच्छा, एक सुदेश जी आपसे एक और बात जानना चाहूंगा।
हाँ जी,
देखिए, जब हम पहले भी बात हुई थी आपकी, एक होता है ना कि काशवी एक अलग तरह की क्रिकेटर है, अपने फोकस्ड प्रैक्टिस, मैच नहीं देखना, तो क्या लगता है कि आपको कि एक एज ए पेरेंट्स आपने तो चलो कहते हैं ना कि बच्चा जब बड़ा होता है तो चेंजेस क्या लगे आपको काशवी में कि हाँ इसका दिमाग बिल्कुल क्रिकेटिंग है, पूरा फोकस्ड है?
ये शुरू से ही अपना स्टार्ट, जब भी ये क्रिकेट खेलती थी तो अपना एक ही ध्यान रखती है कि एक तो कंसिस्टेंसी और अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि अगर इसको टी, टीम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो कैसे किसको खिलाना है, और ये प्रेशर तो रहता है थोड़ा, लेकिन ये है कि मेहनत पूरा करती है और ये अपना फोकस रखती है उस पर।
हम्म हम्म हम्म
जैसे बॉलिंग भी कर रही है तो भी अपना फोकस रखेगी, विकेट टू विकेट बॉल करेगी, ऐसी सिचुएशन।
अच्छा, एक सवाल है, मतलब मैं वैसे पूछना चाहता हूँ, बैंक बैलेंस बढ़ गया आपका, <laughs> टैक्स भी लगेगा, किसके अकाउंट में जाएगा पैसा, आपके आपके?
किसी के में जाए तो कोई ऐसा वो नहीं है, बेटी के अकाउंट में रहेगा तो बेटी में कोई ऐसा कोई नहीं है सर, पैसे का हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो है,
नहीं, बट एक बहुत बड़ा दिन आपको लगता है कि पूरा
ये तो है।
दिन तो बहुत बड़ा है, इससे बड़ा।
चलिए, उनके कोच का बहुत जरूरी है, नागेश गुप्ता जो उनके कोच हैं।
हाँ जी, हाँ
आ, कोच साहब, जिस तरह से हम बात करते थे ना कि जब आपके पास आई और संजय ढुल ने कहा कि नागेश यार ये देखना, और चंडीगढ़ के क्रिकेटर्स चाहे यूवी हो, वीआरवी हो, तमाम क्रिकेटर्स इस शहर से निकले हैं, और काशवी में अलग आपको क्या नजर आया था?
काशवी में, काशवी थोड़ी नेचुरल टैलेंट थी जी, और हार्ड वर्किंग थी और सिंसियर भी थी, मतलब ये कह लो कि लड़कों जैसी खेलती थी जी।
हम्म
और मैंने उस टाइम तक किसी लड़की को नहीं कोचिंग दी थी, तो ये सबसे पहली लड़की ही मेरे पास आई थी
हम्म ये आप कौन से सन की बात बता रहे हैं?
2016 की जी, 16 की जी, हाँ जी।
सोलह। तो आपने जब देखा कि इसमें कुछ डिफरेंट है इस लड़की में, क्योंकि आमतौर पर लड़कियां आती हैं बड़े स्लो सा लगता है कि ठीक है, लेकिन इसमें कुछ अलग था।
इसमें अलग था जी, इसकी पूरी बॉडी लैंग्वेज ही अलग थी। जब ये मतलब बड़ा कॉन्फिडेंस से आती है, कॉन्फिडेंस से चलती है, कॉन्फिडेंस से खेलती है, वो जो कॉन्फिडेंस है वो मतलब अलग ही है जी, वो दिखता है कि प्लेयर है कोई।
हम सीमा जी से बात कर रहे थे, उन्होंने बताया कि काशवी ने शुरू में माना नहीं कि मुझे लड़की मत कहा करो, मैं एक लड़कों की तरह ही रहूंगी, दबंग।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। उसको शुरू से ये चिढ़ होती थी कि मुझे कोई लड़, लड़का मतलब लड़की ना बोले, इवन कि किसी रिलेटिव्स के जाना या नॉन जो भी होते हैं उनके जाना, तो उसको बोल लगता था मम्मी उठो यहाँ से, मैंने नहीं बैठना, मैंने नहीं रुकना यहाँ पे, चलो आप। फिर धीरे धीरे जैसे उसने क्रिकेट ज्वाइन किया, जैसे डिस्ट्रिक्ट में जाना, स्टेट लेवल पे जाना लड़कियों के साथ, तब उसका नेचुरली उसका माइंड थोड़ा सेट हो गया कि नहीं अब मैं हूँ, यही लड़की हूँ, मुझे यहीं खेलना है, <laughs> लड़कियों के साथ ही खेलना है।
हम्म।
ये
तो जब काशवी की जो बॉलिंग आपने देखी, आपने उस पर काम करना शुरू किया, आ, क्या आपको नजर आया? एक होता है ना कि कोच पहचान लेता है।
जी, उसमें नेचुरल, जैसे मैंने पहले भी कहा कि नेचुरल टैलेंट था। नेचुरल टैलेंट क्या था कि उसका बॉल अच्छा स्विंग होता था, तो स्विंग के साथ एक्यूरेसी होना बड़ा ज़रूरी है। तो वो जो एक्यूरेसी थी उस पर काम किया जी कि उसको और एक्यूरेट कर सकें, जिससे कि वो एक अच्छी लाइन पे डाल सके। और तो आप अगर इसकी मोस्टली डिसमिसल्स देखोगे तो बोल्ड एलबीडब्ल्यू होती है, क्योंकि अब वो अच्छी लाइन से इसका इन स्विंग होता है। तो यही हमारा मेन फोकस रहा और आने वाले सालों में फिर अब इसकी बैटिंग पे काम किया, जो अब बड़ी निखर के आ रही है बैटिंग इस सीज़न में।
जी।
तो होपफुली ये इंडिया के लिए एक अच्छे ऑलराउंडर के दौर में साबित होगी आने वाले दिनों में।
क्योंकि देखिए, क्रिकेट लीग की बात करें, चाहे आईपीएल हो या Women's Premier League हो, ऑलराउंडर्स पे बहुत फोकस रहता है। तो इस तरह का आप इतनी बड़ी लगाकर दो करोड़ में Gujarat Giants ने खरीदा, तो कहीं ना कहीं स्टैट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ना, टीमें देखती हैं। क्या लगा आपको कि काशवी में ऐसा क्या उनको दिखाई दिया?
Gujarat Giants ने एक्चुअली पहले सीज़न में इतना अच्छा नहीं किया था, तो आ, कुछ प्लेयर भी उन्होंने रिलीज़ किए जो अच्छे प्लेयर थे।
हम्म
तो काशवी का सीज़न अच्छा गया है, तो और फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर्स हैं, ये हमेशा ही टी ट्वेंटी क्रिकेट में डिमांड में रहेंगे, चाहे वो लड़कियां हैं चाहे लड़के हैं। और काशवी इस टाइम अपनी पीक पे कह लो, ऑलमोस्ट पीक पे ही है, तो वो उन्होंने देखा जी Gujarat Giants वालों ने मोस्ट प्रॉब्लम।
बिल्कुल। काशवी का टर्निंग पॉइंट अगर बात करें, जब उस समय एक बार और चर्चा में आई इंडिया में कि एक लड़की ने दस विकेट लिए अरुणाचल के अगेंस्ट 2020 में अंडर 19 में, तो वो आपको लगता है एक टर्निंग पॉइंट था करियर का?
जी जी बिल्कुल टर्निंग पॉइंट था जी। दस विकेटें लेना भी आज की तरह एक ड्रीम जैसा ही है, जैसे अभी WPL में सिलेक्शन हुई है, तो वो भी एक ड्रीम थी, ये भी एक ड्रीम है। तो वहाँ से इसको जो टी ट्वेंटी चैलेंज होती थी पहले ट्रॉफी, उसमें खेलने का मौका मिला अच्छे अच्छे प्लेयरों के साथ।
बिल्कुल।
ये स्मृति मंधाना की टीम में थी, तो वहाँ से इसने बड़ा कुछ सीखा, तो वो वो भी एक तरह से लाइफ चेंजिंग ही था इसके लिए। बिल्कुल
और कहते हैं ना कि इंडियन टीम में आना सभी का सपना है। वीमेन WPL में आया एक अलग सुर्खियां, लेकिन इंडियन टीम में आना एक सबसे बड़ा ड्रीम होता है।
बिल्कुल जी बिल्कुल। इंडियन टीम में आना किसी भी प्लेयर के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और आजकल जो मैं प्लेयर देख रहा हूँ कि वो अब इस WPL के थ्रू इंडियन टीम में आना एक और आसान चीज़ हो गई है।
हम्म
लास्ट ईयर आप देखें तो श्रेयंका पाटिल, कनिका आहूजा यहीं से WPL से इंडियन टीम में आए हैं।
हम्म बस जल्दी लग रहा है कि नेक्स्ट हम इंटरव्यू उस पर करेंगे।
हाँ, बिल्कुल करेंगे जी, बिल्कुल करेंगे।
सुदेश जी, बिल्कुल हम जो बात कर रहे थे कि सीनियर टीम एक ड्रीम है काशवी का खुद, और सभी का ड्रीम होता है।
बिल्कुल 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 सर, एक इंडिया टीम में आना एक बहुत बड़ा ड्रीम है और ये जल्दी पूरा होगा।
बिल्कुल सीमा जी, आप तैयारी हैं फिर नेक्स्ट उसकी?
यस यस,
हाँ सर,
तो बिल्कुल। और ये काशवी के
छोटी सिस्टर।
छोटी सिस्टर है।
छोटी सिस्टर, अच्छा आपने ट्राई नहीं किया?
हाँ सर।
नहीं, मेरा एज सच क्रिकेट में इतना इंटरेस्ट नहीं है इसलिए, बट मैंने मतलब उसके साथ खेला है गली क्रिकेट वगैरह।
हम्म अच्छा अच्छा, तो अब कैसा लग रहा है जब टीवी पे देखते हो अपनी सिस्टर को?
हाँ जी। बहुत अच्छा लगता है और जब मेरे दोस्त और अ, सब जो मेरे आसपास है जो मुझे जानते हैं और जब मुझे कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं तो एक बहुत प्राइड वाली फीलिंग आती है मेरे अंदर भी, तो इंडीड बहुत अच्छी फीलिंग है।
हम्म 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 हम्म, अब जब जाते हो डॉर से मेरी सिस्टर है काशवी है, हाँ वो फील आता है?
हाँ श्योर, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, आता है।
चलो बढ़िया, पार्टी लोगे सभी मिलके ना?
श्योर।
हाँ अच्छा, एक जल्दी से सवाल खत्म लूंगा कि अब होता है कि आपने कहा WPL एक प्लेटफॉर्म बन गया है कि आप क्रिकेटर वहीं से जाते हैं, चाहे आईपीएल भी हो।
काशवी को लेके आपको लगता है कि इंडियन टीम में काशवी की जो स्पॉट है या उसकी इंपॉर्टेंस है वो किस तरह से आप देखते हैं?
इंडियन टीम में हमेशा ऑलराउंडर्स की रहेगी जी ज़रूरत। तो काशवी जैसे हार्ड हिटिंग बैटर भी है साथ में, अच्छी बॉलर होने के साथ साथ, तो टीम को लोअर ऑर्डर जैसे पावर हिटर की ज़रूरत है इस टाइम इंडियन टीम को, तो ये बड़ा अच्छा यूटिलिटी क्रिकेटर बन सकती है इंडिया के लिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, कोच का काम होता है ना मोटिवेट करना, उस पर करना, डांट भी कोच कई बार गुस्से में लगा देते हो आप, कुछ ऐसा भी हुआ होगा?
लगाई है जी, डांट तो लगाई है कई बार। तो मेरे से वैसे ही बहुत डरते हैं ये, क्योंकि इज्जत करते हैं जी, रिस्पेक्ट करते हैं, तो फिर जहाँ प्लेयर रिस्पेक्ट करता है वहाँ डर भी होता है।
कोई ऐसा इंसिडेंट शेयर करना चाहिए?
गेम के ऊपर ही लगाई है जी एक दो बार डांट, नहीं कुछ ठीक किया, बाकी तो सारा कुछ डिसिप्लिन वगैरह तो ठीक ही है।
हम्म।
तो गेम एक आधी बार गलत शॉट मार के आउट हुई या बॉल कोई ठीक नहीं डाला तो डांट लगाई है जी बस।
अच्छा, तो रिग्रेट फील होता है कि हाँ सर आप बोला था बट मैंने खेल दिया।
हाँ, रिग्रेट तो फील होता ही है जी, क्योंकि जो बच्चा मेहनत करता है जी वो अच्छा करना चाहता है, वो जानबूझ के तो करता नहीं, हम भी समझते हैं, पर वो in the heat of moment हमसे भी बोला जाता है, हमें भी होता है कि और थोड़ा ठीक से समझाना चाहिए था उस टाइम।
बिल्कुल।
हाँ हाँ,
अच्छा, बचपन की थोड़ा सा यादें मैं फिर से आऊंगा कि आपने कहा लड़कों के साथ जैसे शेफाली है, तो जब लड़कों के साथ भी प्रैक्टिस करना पड़ता था तो वो कैसा रहता था कि लोग कहते हैं ये लड़की है लड़का है?
हम्म, मतलब इतना तो नहीं, ये शुरू से ही जैसे लड़कों के साथ ही खेलना, मतलब आसपास के लोगों ने भी कभी ऐसा नहीं बोला कि ऑब्जेक्ट नहीं किया कि नहीं आप लड़कियों के साथ लड़कों के साथ खेल रही है या कुछ है।
हम्म।
मतलब हमने शुरू से इसको थोड़ा ये फ्री रखा हुआ था कि नहीं, वो प्रेशर कभी नहीं दिया इसको।
अच्छा, पर कई बार ऐसे भी मौके आए, छत्तीस में आप बता रहे थे ना कि लड़के भी टीज करते थे।
हाँ हाँ, वहां पे इसको थोड़ा लड़कों ने टीज करा शुरू शुरू में कि नहीं खेलने देना, इसकी बैटिंग नहीं आने देनी, बॉलिंग नहीं करानी, तो वहां से फैटअप हो चुकी थी। तब जाके हमें वो संजय सर मिल गए और एकदम से रास्ता मिल गया हमें। तो फिर
फाइनली वो लड़के सोचते होंगे काशवी से पंगा नहीं लिया।
नहीं, अब तो सोचते हैं।
हाँ बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, बहुत बहुत शुक्रिया।
हाँ जी।
थैंक यू जी, थैंक यू, thank you.
तो ये थे kashvee gautam के माता पिता, उनके कोच, और वाकई WPL में एक बड़ा मुकाम हासिल किया। अब असली ड्रीम है टीम इंडिया में आना, और जल्द ही अगर इस तरह से मेहनत रही तो काशवी का नाम सीनियर टीम में भी देखने को मिलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट राजेंद्र के साथ उमेश शर्मा, News18 जीरकपुर।